नमस्कार, स्वागत है आपका India News पर और मैं हूं आपके साथ स्वाति सिंह। अब स्मृति ईरानी ने फिर से एक बार राहुल गांधी पर हमला बोल दिया है। जी हां, भारतीय जनता पार्टी की नेता स्मृति ईरानी ने सोमवार को कहा कि उन्हें अमेठी में राहुल गांधी के खिलाफ चुनावी मैदान में इसलिए नहीं उतारा गया था कि वह एक महिला है, बल्कि पार्टी को लगता था कि केवल वह ही उन्हें हरा सकती है। ईरानी की टिप्पणी ये कहे जाने पर आई कि सरकार को महिला रियल एस्टेट डेवलपर्स को त्वरित मंजूरी देने पर विचार करना चाहिए। महिला एवं बाल विकास मंत्री ईरानी ने रियल एस्टेट डेवलपर्स के संगठन क्राइड द्वारा आयोजित सम्मेलन में कहा कि मैं इसके बजाय पुरुष डेवलपर्स के साथ प्रतिस्पर्धा करना पसंद करूंगी। मुझे अमेठी इसलिए नहीं भेजा गया था क्योंकि मैं एक महिला हूं। मुझे अमेठी इसलिए भेजा गया था क्योंकि मैं एकमात्र व्यक्ति थी जो उस आदमी को यानी राहुल गांधी को हरा सकती थी। ईरानी ने 2019 के आम चुनाव में नेहरू गांधी परिवार के गढ़ अमेठी में राहुल गांधी को लगभग पचपन हजार वोटों के अंतर से हराया था। इससे पहले 2014 के लोकसभा चुनाव में वे राहुल गांधी के सामने एक लाख मतों के अंतर से हार गई थी। इसके अलावा स्मृति ईरानी ने सोमवार को रियल एस्टेट कंपनियों की संख्या क्रेडाई से पहली पीढ़ी की महिला रियल एस्टेट डेवलपर को बढ़ावा देने को कहा। ये क्रेडाई महिला एवं युवा नेतृत्व शिखर सम्मेलन को संबोधित करते हुए ईरानी ने बिल्डरों से कहा कि वे निर्माण गुणवत्ता से समझौता किए बिना रियल एस्टेट परियोजनाओं को सस्ता करने पर ध्यान दें। उन्होंने नवनिर्वाचित क्रेडाई राष्ट्रीय अध्यक्ष वोमन ईरानी से पूछा, आप क्रेडाई या गैर क्रेडाई की कितनी महिला डेवलपर को जानती हैं? आप अधिक से अधिक महिला डेवलपर को कारोबार में लाने के लिए क्रेडाई के रूप में क्या कर रही हैं? वर्ष 2023-25 की अवधि के लिए क्रेडाई के अध्यक्ष चुने गए बोमई ईरानी से उन्होंने कहा कि अगर आप अपने कार्यकाल में देश को 100 नई महिला डेवलपर दे सकती हैं तो आपका कार्यकाल सफल रहेगा। मंत्री ने क्रेडाई से युवा महिलाओं सहित युवाओं की पहली पीढ़ी का रियल एस्टेट डेवलपर बनने में मदद करने को भी कहा। ये कार्यक्रम में क्रेडाई के अध्यक्ष बोमान ईरानी से विकास के लिए संगठन के दृष्टिकोण को समझा समझाते हुए ये बातें कही गई। ऐसे में राहुल गांधी पर यूं वार करना, राहुल गांधी के लिए बताना कि अमेठी में सिर्फ महिला समझकर ही नहीं आई थी, राहुल गांधी की टक्कर की थी इसलिए आई थी। इसमें आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। अभी के लिए मेरे साथ बस इतना ही। देखते रहें India News. धन्यवाद।